सब्सक्राइब और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे जो आगे के टॉपिक्स हैं 4.3 एक्सराइब से उससे तो उसमें अब हम पढ़ने जा रहे हैं इंटर्सेक्शन और लाइन एंटर्सेक्शन और लाइन एंटर्सेक्शन से हमको क्या रेजल्ट मिलता है तो इसको सबसे पहले आपको डाइग्राम के तुरू समझना पड़ेगा कि लाइन और प्लेन के इंटरसेक्शन हमारा जो है दिखता कैसे है तो मान लेते हैं कि यह हमारा कोई प्लेन है यह हमारा कोई प्लेन है और हमारी कोई लाइन जो है इस तरह से आई है यहां से और यहां तेज है प्लेन पे वापस निखिए थी तो हमारे लाइन और प्लेन का इंटरसेक्शन कुछ इस तरह से दिखता है आपको ध्यान से एक चीज़ याद करनी है कि हमारे प्लेन की लिए कि एक्वेशन क्या होती है हमारा कोई भी प्लेन है मालेता है उसकी च्वेशन हमारी क्या है आर डॉ ट क्वेशन है और जो हमारी लाइन हाँ उसकी थी अब देखिए अब अब हमारा यह जो पॉइंट है हमको क्या करना है और हमारा फोकस की रहेगा कि हमको इस पॉइंट का यह इंटरसेक्टिंग पॉइंट है प्लेन और लाइन के बीच में इनका हमको इसका कॉडिनेट निकालना है इसके कॉडिनेट निकालना है तो हम माल लेते हैं यह जो पॉइंट की कि जो कफ़र्शन वेक्टर वो रार से रही सिर और वह कैसे है एपோ स्टीभी मौन लेते हैं हमारा यहाँ पॉइंट ठीक जिसकी पॉइंट्सकिसे क्या है इस लाइन के पैरलल कोई वेक्टर है जिसका जो कि हमारी क्या है वेक्टर भी है अब ध्यान से देखिए इस लाइन पे किसी भी पॉइंट की जो पॉजिशन वेक्टर होगी उसको आर इस इकोस टू ए प्लस टीवी के फॉर में रिप्रेजेंट कर सकते हैं अब देखिए यह जो पॉइंट है माल लेते हैं इस पॉइंट b being paar सम समस्ट कर सकतर में डार्त Land वे सर फॉइंट कि वो पॉइंट कि दो डी कि अ पॉइंट है अन अजिएटाCr्ट को अक मैं कि लेते हैं वे पॉइंटर से सिंट एंटार्तिक्ड और में र भी पॉइंट कि अलीए यह पॉइंट ब辉ट इस आर शिपमनिफुएंट तो वह हमारा 1 प्लेन लाइं दू माल लेते हैं में कर्वार है कि आर हमारा पूजिशन वेक्टर होगी अब ध्यान से देखो अगर यह एम की पूजिशन हमारी इस पॉजिशन में होगी A plus TB के form में और यह point हमारा plane पे भी लाए कर रहा है इसका मतलब कि यह जो हमारा point है यह हमारे plane की equation को भी satisfy करेगा तो अब हम R की value को R यह plane की equation पे रखके verify कराते हैं तो यहाँ पे लिखेंगे तो यह पे लिखेंगे यह पुटिंग आज़ एकोल्स to A plus T times of B in equation 1 हमको क्या मिलता है वी गेट अगर वहां पर रखें तो ए प्लस टी बी दॉट प्रोड़क्ट विट एंड प्लस डी इसी पोस्ट जीरो ठीक यहां से हम तो हम क्या निकालेंगे यहां से हम जो है टी की वैल्यू निकालने की कोशिश करेंगे तो यहां से यहां अब यहां से माइनस अठाके आप यहां कर लीजे और यह ब्रैकेट में कर दीजे तो हमको यहां से में आप लग गई आप को क्या निकालना है म की पूसिशन वेक्टर निकाल सकते थे, T हमारे यहां से क्या calculate हुआ, A.N minus D upon B.N, N हमको पहले सा पता है क्योंकि plane की position vector में ही D हमको दिया था, plane की equation में ही हमको दिया था, D, T, B.N भी हमको पता है क्योंकि plane की equation में मतलब N पता है, B पता है, हमको line की equation D है, उससे, तो आप यहां इस तरह करके देख सकते हैं तो यह हमारी कौन सी पहले दुसरी यह हमारी किसली हो गई यह हमारी किसली एक्वेशन आ गई तो यहां से हम टी की वैल्यू को एक्वेशन नमबर टू में रख देगे तो यहां से हमें आर जो आएगा वो क्या है M की पोजिशन अंटर है सो कोजिशन वेक्टर ओव एम विल रजोंस टो भी ए लटी क्या है मारी मारी माइनस ओफ व्र टॉट एक जाएख्म यह प्लास हो जाएक बादेटाएज हो अप्लेटान में डी डॉतके इसको इन्टू यह सब हमारा क्या आएगा एक निमेरिकल वेल्यू आएगी यानि कि यह इसकी यह पॉंटिटी आएगी और इसको वेक्टर भी से मुल्टिप्लाइटर देंगे तो यह हमारा आ जाएगा पॉजीशन वेक्टर ऑप इंटर्सेक्टिंग पॉइंट पॉइंट तो यह आपका एक आर्टिकल हो गया अग आप इसको नोट कर लीचे और मैं दिख लेता हूं आपको अगला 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 आटिकल क्या है अग। हुआ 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 तो यह साथ नोट कर लिया हुआ इसको चलिए अब अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं हुआ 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 हु तो आपका अगला आटिकल है इंसर इमेज आफे पॉइंट इने प्लेन मिरर तो हडी नालेंगे किसी पॉइंट की एक प्लेन मिरर में उसकी इमेज यानि की आपको इस तरह से एक मिरर ले लेना है कि इमेजिन करना है कि यह एक मिरर है यहां पर आपक्या एक पॉइंट है मान लेते हैं यह पॉइंट की पॉइंट की पॉजिशन वर्टक अ है ठीक और इसकी अब अगर इमेज देखनी है इस मिरर में तो यह कहीं यहां करावबार उतनी ही दूर जाके बनेगी इसकी इमेज कहां बनेगी इस मिरर से उतनी पॉइंट हमारा होगा कि यह मान लेते हैं हमारा क्या है यह यह डैश है अब ध्यान से देखिए यह पॉइंट और यह जो पॉइंट है कि इसको जॉइंट करने वाली लाइन की पॉजिशन वेक्टर क्या होगी हमको निकालना क्या है इस पॉइंट का हमको निकालना है वह क्या क्याते हैं पॉजिशन वेक्टर निकालना है यह पॉइंट हमारा क्या है मिड़ पॉइंट होगा एक और एडैश का क्याप्टले औ अगर इस लाइन की एक्वेशन हमको पता है अगर मान लेते हैं कि हमें लाइन की पता है और वो क्या है आर इस इक्वेश्ट टू आर इस इक्वेश्ट टू एक कॉइंट हमारा जो पहले से लाइन से है प्लस टी टाइंस ओफ बी अब बी क्या है बी हमारी एक पैरलल वेक्टर है इस लाइन के अब ध्यांच रेखिए इस प्लें की जो नॉर्मल होगी यहां जानि की ध्यां देखिए इस लाइन की हमें युक्वेश्ट लिखने के लिए क्या चाहिए एक कोई पूइंट की पोजिजिटर इस लाइन पे और इसके लाँंग एक पैरलल वेक्टर हमको जरूब रहती है तो पैरलल वेक्टर हमको पता लग fell और प्वेश्ट हमार करवेंगे इस कोडिने करने है यहां पे लिए क्या खिर नहीं होगीT होती है जाको यहां पर लिखेंगे पोजिशन वक्टर ओफ ए-धस will be in the form of this, the position vector of a dash will be in the form, in the form of this form position vector a dash, the position vector of a dash will be in the form of a a plus tb, a plus tb, a plus tb ke form me, a dash ke position vector hooghi, अब ध्यान से देखिए, अगर हमें यह point पता है, और हमें यह point के position vector मान लेते हैं, हमें पता लगे कि इसी form में होगी, तो क्या हम इसका midpoint के coordinates नहीं निकाल सकते हैं, क्यों निकाल सकते हैं, तो इसका midpoint होगा, वो हमारा किस तरह से होगा, तो जो m के position vector of m will be equal to a point a की plus, यह वाला, point a dash, a plus t times of b divided by 2, midpoint है ना, क्योंकि, m, m coordinate हमारा midpoint है दोनों का, तो उन दोनों की position vector divided by, मतलब add कर देंगे, और फिर 2 से divide कर देंगे, तो हमें m का position vector पसर रख जाएगा, ती, अब यहां से देखिए, position vector of m हमें आ वहीं थी, इसको हम क्या करते हैं, m जो हमारा है, वो हमारे plane पिलाए कर रहा है, ती, और हमारी plane की equation हमें क्या given है, तो इस plane की equation क्या है हमारी, अब जैसे की, यह हमारा m point उस plane पिलाए कर रहा है, तो हमारा जो m होगा, वो हमारी उस plane की equation को satisfy करना चाहिए, इसका मतलब की, as, यहां पर आपके side में लिख लेंगे, इस तरह से, यहां पर लिखेंगे आप r is equal to a plus t times of b equation 1, और just इसके निचे लिखेंगे आप, r dot n plus d is equal to 0, this will be the second equation, which is the equation of plane, यह हमारी क्या आए plane की equation है, अब ध्यान से लेकिए, as the point M, lies on plane, हमारे जो point M होगा, वो हमारे कहां लाए कर रहा है, plane की लाए कर रहा है, so, it will satisfy, so its position, it will satisfy, so it will satisfy the equation 2, हमारे plane की equation 2 satisfy करना से ही है, तो हम अब satisfy कराते हैं, यहां पर हमें क्या आजाएगा, a plus a plus t times b, अब b क्या है जहां से लेको, b हमारा normal vector n है, तो हम b की जगे हर जगे n लिखेंगे, यहां पर भी हमारा n रहेगा, यह हमने b लिख दिया, यहां हर जगे n रहेगा, तो कि हमने यहीं पर यह हमने n करवाया था, यह हमारा normal vector रहती है, वह हमारे प्या है, वह हमारे प्या है, दिखा और दॉट प्रोड़क्त नॉर्मल वेक्टर प्लस इस इकोल जीरो इस यह आपने सटिस्फाय करा दिया अब इसको सटिस्फाय कराने के बाद आपको क्या मिला यह जाएगा टू एडिवेड़ वाइड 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 यानि की एक अधिश्ट अधिश्ट प्लस अधिश्ट आपको मिल गया अगले स्टेप में दिखते हैं क्या होता है कि कहां मिटा रहे हैं कि यहां से टारते हैं ऊपर वाली दो एक्वेश्ट प्रेंदेट हैं कि निकालते हैं कि यहां को शेयर में क्या चाहिए हमें एक्ष्ट फूजिश्ट अग्टर चाहिए और एक्ष्ट की पो शिच रिक्तर क्या है आप क्या करते हैं वो हमको यहां से टी निकालेंगे लेगा तो देखिए क्या हो जाएगा हमारे पास अगला यह हमारा हटा है तो यह हमारा यह दोट एन डॉट एन प्लस पी टाइम्स ओफ मॉड़न का स्क्राइर हो जाएगा यहां पर पॉन टू प्लस भी जो जीरो हो जाएगा क्या करेंगे अब इतना आगया पी की वेले निकालने रहें तो यह हमारा टी इदर माइनस में ले जाएगे तो अब यहां से निकालेंगे तो हमारा टी कितना आजाएगा फाइनली तो यह विल बी इक्वोल्स तो यह जो हमारा टी है अब यहां से निकालेंगे तो हमारा टी कितना आजाएगा फाइनली तो यह हमारा टी आजाएगा थी आजाएगा पाक्स तो यह होटा आजाएगा प्रॉंत क्रॉट्ट एंगा ने सिया फिर्व। यह हमारा या जाएगा के अर अ के मुआ अब इस टीस की वैली को हम क्या करते हैं इस वेक्टर एक पोजिशन अच्रक्टेशों अरु फिरिद्स पॉस्भीजिशन अमें रखते हैं तो उस लाइन की पोजिशन वेक्टर और यह इस लाइन की एक्वेशन होती है एडाइस उस लाइन पे एक पॉइंट पे हमारा जब उस लाइन पे जो मारा पॉइंट है उसका पोजिशन वेक्टर इस फॉर्म में होगा और एडाइस की कंडिशन से हमने ती की वेल्यू क्या निकाली है यह एडाइस की इन दे सेंस की अदाइस हमारा उतनी दूरी पर रहे दिखता दूर हमारा ए है वह भी बड़ वो तो साइट रहेगा तो फिर वहां से हम एंप को प्ल इमेज ऑफ पॉइंट ए पोजिशन अटार आप फॉइंट इमेज फिचन वेक्टर आप वइंट ए यायनि की पॉजिशन वेक्टर ओफ ए डैश ठीक है ना एंड़ पिज़ प्लस एक वाल्यू रखेंगे तो यह आजाएगा मारे पास माइनस चूप नाया थाएगा माइन 2 times of a dot n plus b upon n square a minus b के वाली रप्ता अफिर n dot ले लेगे तो यह हमारा हो जाएगा position vector of a dash a dash की हमारी क्या हो जाएगी position vector हो जाएगी एगर मैं चक कर लेता हूँ हमारी position vector आजाएगी a dash की वह क्या आजाएगी यह हो कि हमारा image of a point on a plane mirror की की कोई भी अगर हमारा plane mirror होगा या अगर हमारी plane दी होगी तो उसको as a mirror treat करते हुए हम कैसे किसी भी point की image निकालेंगे उसके respect में और किसी point की image की position vector कैसे निकालेंगे तो वह यह आ गई ठीक अब हमारा अगला जो topic या फिर अगला जो article आता है इस पर हमारा आता है distance of a point from a straight line and its equation किसी भी point का distance straight line से और उसकी equation चलिए आईए आप उसको कर लेता है तब तक आप इसको note कर लिएजए चलिए तो अब हेदिंग डालते है लिए distance of a point from a line and its position and its equation केशन जा आप इसको स्टरेबिए रिए तो आप इसको स्टरेविर रिख सकेट a distance of a point from a line and the equation of the line joining the that point and the intersection point of the line चलिए देग्राम के भी सम्झाता हूं कियरो हो है अग्ली अदिक रहेगी, दिस्टेंस निया दोटीक ही? दिस्टेंस अफ़ पोइंट दिस्टेंस फ़इंट फॉम एलाइन की? या फिर फ्राम में स्ट्रेट लाइन करिए हैं निकालते हैं किसी प्राइन का डिस्टेंस क्या होगा किसी स्ट्रेट लाइन से और यहां पर कोई पॉइंट है इसको क्या कहते हैं सबको पता होता है कि किसी पॉइंट के डिस्टेंस हमेशा पर्पेंडिकुलर डिस्टेंस होता है थि को यह अकर लाइन से निकाले जा रहा होगा तो लाइन से प्रेंडिगूलर डिस्टंस तु इसका यह हमारा पॉइंट है यह हमारा एक पॉइंट है जो कि लाइन पर गिवन है इसको यह कहते हैं इसकी पॉजिशन मिलटा यह है अब देखिए यह हमारा कोई पॉइंट पी है जिसकी पॉजिशन वेक्टर हमको पी भी है और यह पॉइंट को और इस पॉइंट को जॉइन करने वाली लाइन हमें अद से जिए और यह लाइन होगी। यह यहां को जोवेगे वाला लेते हैं ध्यां मान लेते हैं कहीं होगा हमारी होगी आप तरह होगी हमारे यहां तक अब आपको पता लग गया अब जो हमारा हमारा इंगल हमां त करना है और यह धे अब अगर यहां पर एक लगाते हैं कि यहां को क्या मिलता है कि साइन थीटा विल बी इकवल तू पर्पेंडिकुलर अपन है इसका पॉइंट दिया हूँ और इसकी एक प्रारलल रेक्टर भी नहीं हुई है जो कि हमारी क्या है लेक्टर भी है ठीक है ना यहां तभी तो लाइन की एक्वेशन होगी तो हमसे पहले आप लाइन की एक् खीक इवन क्या है बोले तो बंदेद इसे दिवेन आपका दिएक्वेशन पिलाई प्लस टाइमस ओ अची शिच्ट अब लाइन की के विश्टार अब आपता लग गए अजरेंश्ट आपकर लाइन के के विश्टा अब यी देस्टाहिए मारत की आपको लिए गृकिक अब लाइक एक्वेशन के बाद हमको क्या दिया हुआ है पॉजिशन रेक्टर ओंदिपॉइंट पॉइंट कुछ पर्पेडिबुर इसको क्या दिया है अब ध्यान से देखिए हमको क्या करना है PN हमको निकालना है और यह ट्राइंगल है तो हम क्या लिखते हैं यहां से from the triangle ANP sin theta will be equal to sin theta is equals to perpendicular upon hypertonia यानि कि P n upon P n का यह mod है, देखे, sin theta कोई भी numerical value, मतलब हमेशन numerical value होती है, कोई vector नहीं होती है, तो P n upon में hypotenuse, यानि कि vector P minus a ka modulus हम use करेंगे, यहां से, P minus a ka modulus, mod है, अब यह sin theta हमारा आगया, यहां से P n हम comment find out करना है, तो P n हमारा कितना आ रहा है, P n will be equal to sin theta, यानि कि P minus a ka modulus of sin theta, यह हमारा क्या आगया, अब चलिए, हमको क्या निकालना है यहां से, sin theta की value निकाल दी है, अब ध्यान चलिए, हमारी vector है, यह वेक्टर है, यह वेक्टर है, इसको हम यहां भी बना सकते हैं, यह वेक्टर हमारी shift हो स ठीक, और यह जो वेक्टर है, यह कौन सी वेक्टर है हमारी, P minus a vector है यह, हमारा ध्यान से हम देखें, अगर, तो P minus a vector और B vector के बीच का एंगल, हमारा कितना है, theta एंगल आ रहा है, ठीक, तो हम यहां से डिख सकते हैं, कि, अगर, उन दोनों के बीच का एंगल हमारा theta आ रहा है, यानि कि, P minus a, P minus a, ठीक, क्रोस B is equal to P minus a, कमोड, B कमोड, साइन, theta, n, ठीक, यह होता है, हमारा, क्रोस प्रोड़क्ट अगर, आप पढ़े होंगे, निकालना, तो हमारा इस तरह से लिखा जाता है, क्रोस प्रोड़क्ट, ठीक है, अब ध्यान से देखे, क्रोस प्रोड़क्ट हमारा अगर इस तरह लिखा जाता है, तो यहां से हम साइन, theta की value निकालते है, साइन, theta की value हमारी क्या आएगी, p-a, cross with v, divided by, mod of p-a, mod of v, यह हमारी sin theta value आगई, n-cap is equal to sin theta n-cap, अब बताते हैं, sin theta n-cap, n-cap actual में क्या है, यह दोनों vectors के, normal का, normal की direction में, एक क्या है, यह जिस तरफ से marker हमारा आ रहा है, जो marker की direction यह देखिए, यह आप जो marker की direction है, बाहर की तरफ, यह उसका क्या है, यह देखिए, उस direction में, एक normal unit vector है, ठीक, अब जैसे की धांच रखिए, यह वाला term हमारा जो denominator का है, यह तो हमारा एक scalar quantity है, लेकिन जो उपर वाला term है, यह हमारा scalar quantity की वजाए, यह एक vector quantity है, इसी लिए यहाँ पर equal के sign को सही करने के लिए, मतलब ही, equal के sign को गलत मतलब कहा जा सके, sin theta तो हमारी scalar quantity होती है, इसके साथ इसी जो n cap लगाए गया है, क्योंकि यह भी एक vector quantity है, अगर हम केवल, केवल, sin theta की value क्या जाएगी, इसका mod, यहाँ से अगर हम vector अटाएं, तो इसका model लेना पड़ेगा, तो यह भी हमारा scalar quantity होती है, और यह भी हमारी क्या होती होती है, अब हम यही sin theta की value वहाँ पर put करते हैं, चलिए, तो यह हम विटाब दे रहे हैं, अब यहां से, कितना, sin theta की value हम क्या करते है, put करते हैं, तो हमारा पी-n है, वह कितना आ जाएगा, pn will be equal to p-a, p-a, a mod into sin theta की value क्या है, mod of p-a cross b, a mod upon me, p-a, a mod into mod b, p-a, p-a cancel out हे जाएगा, तो हमारे पास, pn हमारा कितना आया, pn हमारा किया, perpendicular distance of the point p from the line, so pn will be equal to p-a, p-a, kros b, ka modless, upon me, p ka modless, तो यह हमारा क्या आ गया, perpendicular distance of a point from a given line, किसी भी given line पे, किसी भी given point का perpendicular distance किसी भी given line से, वो हमारा क्या आ गया, यह हमारा आ गया, अब ध्यान रखिएगा कि यह हमारा modulus लगा रहता है, क्योंकि, pn हमारा distance निकल के आया है, यह कोई equation नहीं, कोई vector quantity नहीं, यह simple or simple scalar distance है, pn, point p का, इस line से, ठीक, perpendicular distance होगा, कभी भी हम distance की बात करते हैं तो, तो इसको note down कर दीजे, और इसके बाद हम क्या करते हैं, यह जो हमारी p और n को join करने वाली line है, इस line की equation निकालना, इसी article में है, इसका अगला part होता हो, पहली बात तो distance निकालना, और फिर distance के बाद उस line, मतलब point p और n वाले line को join करने वाली line का distance, मतलब equation निकालने का तरीका, अभी वो भी करते हैं, तो रिसका अगली कर लीजिए तो चलिए अपने अगले पोइंट पे इसमें क्या है कि यह जो लाइन हमारी हए पॉइंट को जॉइन करने वाली इसका पॉजीशन बैटर निकालना है है सब फिकर हमारा तो नहीं अब बना रहेगा हेडिंग हमारी क्या रहेगी डिस्टेंस कि विजाए अब क्या होगा इक्वेशन अब दे पॉइंट हुदर में टायना पड़ेगा हुदर एक्वेशन नहीं अब दे जा विए पॉदर में अब देवेशन अब क्या है आप पहली हेडिक में यह कर सकते हैं उसमें चलिए का था अब इस्टेंस ओफ पॉइंट है ना तो डिस्टेंस ऑफ पॉइंट फॉइंट फॉमें इस्टेंट लिख सकते तो आप यह भी लिख सकते हैं अब इसको बताते हैं अब इसको बताते हैं हैं इसको बताते हैं कि आपको यह इसकी जो लाइन की एक्विशन है वो कैसे निकले हैं तो देखिए हमको पहले क्या था हमको यह वाली लाइन की पॉइंट की पॉजिशन्टर गिवें थी अब हमें करना क्या है यहां पर हमको एक पॉइंट हमारी इस लाइन पे पता है अगर हम किसी तरह से N की position रेक्टर निकाल ले तो हमें इस लाइन की पोजिशन मतलब की हमें इक्वेशन पता लग जाएगी अब वह एंड की से करेंगे हम यहां से हम क्या करते हैं और यह हमारा एंगल को थ्यान से देखें तो हमारा क्या है और यह हमारा इस ट्रेंगल में अगर हम वेक्टर ला लगाते हैं तो हम यहां पर देख सकते हैं कि वेक्टर A प्लस वेक्टर A l is equals to vector On explained so nana पीजिए लिखिने कि आप from the figure from the figure we get on equals to vector A plus vector a n अब ध्यान से देखिए वेक्टर A अमरी क्या है आप लोगने class 12 में projection पढ़ा होगा तो आप लोगने class 12 में projection पढ़ा होगा कि किसी भी वेक्टर का किसी भी दूसरी वेक्टर के अलाउंगर अगर हम projection निकाले तो वो क्या होता है अगर नहीं पढ़ा है तो चलिए मैं बता दोता हूँ, यहां पे जैसे यह वाली जो हमारी वेक्टर है P-A, एक वेक्टर होगी, इस वेक्टर का जब हम इस डिरेक्शन में, B वेक्टर B की डिरेक्शन में, या पर कह सकते हो वेक्टर, A-N वाली जो वेक्टर है, इसकी डिरे प्रोजेक्शन अलोंग इस प्रोजेक्शन है ना, अलोंग इस वेक्टर, ठीक, वेक्टर B के अलोंग में, इस इस वेक्टर का प्रोजेक्शन होता है वो, ठीक, अब यह हमारा कैसे निकलता है, यहां से हम लिखेंगे, A-N is the projectin, projection of P-A along the direction of along the direction of, किसकी direction, along the direction of vector B, ठीक, vector B की direction के along हमारा जो है, A-N हमारा जो है, एक, प्रोजेक्शन हदा P-A का जो प्रोजेक्शन होता है, वेक्टर B के अलोंग, वह हमारी क्या है, वेक्टर, A-N है, ठीक, तो अब हमारे यह क्या होता है, तो A-N विल बी इक्वाल टू, वेक्टर P-A dot product with vector B upon में mod B, यही होता है, किसी भी वेक्टर के along प्रोजेक्शन, एक नड़ में चक कर लेता हूँ, हाँ, यही होता है, ठीक, अब इसको अगर हम ध्यान से लेखे तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, P-A dot product with vector B, ठीक, मतलब B cap, अरे vector B upon mod B, ठीक, अब ध्यान से रखे, यह क्या है, यह है, यह है एक vector quantity, ठीक, और यह क्या है, यह एक scalar quantity है, dot product है, dot product हमेशा scalar quantity देता है, यह एक vector, यह एक vector, इन दोनों का dot product के scalar quantity आया, तो हम क्या कह सकते हैं, कि एक का modulus हमारा इतना है, ठीक, यह scalar दे रहा है, यानि कि projection हमारा actual projection हमेशा क्या देता है, एक scalar quantity देता है, that's why, हमारा जो क्या होगा, इतना distance हमारा जो है, क्या दे रहा है, इसका projection, भी vector के लॉग, अब an vector है, अगर an vector निकालना है, तो an vector हम जानते हैं, क्या होती है, an vector हमारा क्या होता है, an vector का modulus into an cap, यानि कि उस vector का magnitude और उस vector के लोग एक unit vector, मतलब उस vector के लोग unit vector की direction, तो वो हमारा कोई भी vector होता है, ठीक, अब यही चीज़ा हम यहां ही use करेंगे, हमें modulus पता है, हमें बस क्या करना है, an cap निकालना है, अब जहान से देखिए, an cap और b cap हमा same direction में है, तो हम यहां पे लिख रखते हैं, कि since, an vector is equal to b cap, sorry, an cap is equal to b cap, so an vector will be equal to an हमारा क्या हो जाएगा, p-a, dot product with b cap, into b cap, आप यह b cap, b cap से confuse मत होएगा, क्योंकि यह जो portion है, यह हमारा magnitude है, यह जो हमारा इतना portion है, यह magnitude है, और यह direction है, जैसे यह magnitude यह दिरेक्शन, magnitude की value है, यह हमारी आई, इतना आप note कर लिजे, और उसके बाद हम आगे चलते हैं, तो note कर लिए, मिटा रहें, चलिए, यह जो है हमारा, आप एं की value को वहाँ पर रखेंगे, इसको हम मान लेते हैं, equation number अगर कुछ नहीं डाला था, आप 1 डाल दीजे, और अगर डाला है, तो उस हिसाप से आप equation बढ़ाते चलिए, और इसको हमान लेते हैं, equation number 2, ठीक, आप यहां से putting the value of, equation 2, in equation 1, equation 2 की वाले की ते Chief-1 में र demás action हें, ग RICHARD एंगे, we get,我們 is equal to vector A, plus vector p,minus A, dot product with vector B. तो यह हमारा क्या जाएगा ओन आ जाएगा तो यह को क्या मिल गया अब हम क्या करते हैं अब ध्यान के ओन की पोजिशन में मिल गई यानि कि हमको एक पॉइंट पता है दूसरा पॉइंट पता है अब हम इस लाइंट की जो हमारी क्योशन होती वह आ आरव से निकाल सकते हैं पहला पॉइंट हमको क्या पता है पोजिशन वेक्टर ओफ पॉइंट पॉइंट पी इससीग टरबिग्ट नि न यह क्या है हमारा अब हम क्या करते हैं ध्यांस देखिए हमको पीन लाइन की एक्वेशन चाहिए लाग लाग एक वेक्टर हमारी क्या होगी सो माल लेते हैं कि हमारी एक वेक्टर है पी एक पी माइनस एंड रखते हैं गोगिए तो पॉइंट यह सी पूसिशिए रखेंगे तो एंकिया पूसिशिए वेक्टर प्लस पी माइनस एक डॉट्ट प्रेटर बीकाप इन्टू बीकाप माइनस पी कि यहारा क्या जाएगा ओर रॉट यह यह विल वी इक्पल टू माइनस पी प्लस प्लस पी माइनस ए डॉट विथ बीकाप यह आगे आपका जो है एक वेक्टर विच इस पैरलेल टू योर लाइन ठीक है यह क्या आगे हमारी वेक्टर तो यह हमारी क्या है प्लस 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 यह बड़ी और इसकी फोलिक लिए थैड़्ेट वेक्टर डौरेट फेंस प्लस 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 यह जए ना तो मारी क्या होगी Zero equation of the line, equation of the required line, जो हमारी required line होगी उसकी equation क्या होगी हमारी, वो होगी हमारी R is equals to दिखने, यहां तो लिक देता हूं, R is equals to A plus T times of B, ठीक, जहां पर A हमारा कोई position vector है, तो R will be equal to position vector P, जो position, non-position vector P, plus P times of, यह, यह परल वेक्टर, यानिकी A, यानिकी A-P plus P minus A, P minus A, dot V, B cap, जो होगा, यह हो गया, यह हो गया हमारा, जो छुटा तो में कुछ ने खीकर, यह हमारा क्या हो गया, यह हमारी इस लाइन की एक्वेशन आ गई तो यह हमारे यहाँ पर तीनों आर्टिकल जो हमारे पर खतम होते हैं और इसके बाद आप अगर यह तीनों आर्टिकल आपको समझ बयाएं तो आप कोशिश करिएगा कौन-कौन सा कॉश्चन लगाने की मैं बता रहा हूं अगले वीडियो मे नंबर जिदना आज इस लेक्शन में पढ़ाएं हैं उस लेक्शर से आपका कौश्चन नंबर एक नटुक जाएं तो कौश्चन नंबर एटीन सॉल हो जाएगा उससे आपका कौश्चन नंबर फॉर सॉल हो जाएगा उससे आपका कौश्चन नंबर फाइट क्या है फाइं एक्षिशन ऑप स्था पासिंट प्रिपले एटीन ने थिए तो तो कोशिश करिएगा जितने भी कोशन साथ से यह विए जो जो आर्टिकल अमने तीन करवाए है इन आर्टिकल से लग जयाए लग जाए एक मिनिट आरहा है तो चलिए कोशिश करिए कि जित्ते भी आप मैंने आर्टिकल करवाएं हैं यह आपको लग जाए और इसको अच्छे से एक बर प्रेक्टिस कर लिजेगा लिजेगा अच्छे से पर नोट बना लिजेगा ट्राय करिए कोश्चन्स लगाने की यह लगते की नहीं कमेंट करके बताईएगा कि कौन-कौन से लग रहे हैं चलिए मिलते हैं नेक्स लेक्टर में कुछ कोश्चन्स के साथ जिसको सॉल्फ पर आएंगे और तीन चार लेक्टर और लगेगा और और ज्यादा भी लग सकता है तो उत्ते में आपका यह जो है एक यूनिट आपका खतम हो ऑफ़िस हैं तो सब्सक्राइब करें आपका यह जब सहां पर और लेक्टर हैं टूश्या जाएंगे लगेगां कि लेक्टर रहे हैं तो एकशन्मस हैजब का आपको जाता हैं आपका थम पर आफ़िस्टर और जावेशन्गीं डिवह जो आपका से अिज़ाएंगे और